मतलब पानी पीने का आपको भी कुछ बेनिफिट बेनिफिट हुआ है सर? मतलब हम चूंकि आप हेल्थ कॉन्शियस बहुत ज्यादा हो, <laughs> कंपनी वाले मना करते हैं हमको।
आप अगर आप अगर बैंगलोर ऑफिस तक ये वीडियो नहीं पहुंचा रहे तो मैं बोल दूं,
मैंने इसीलिए पहले बोल दिया,
मुझे मुझे पहले ये बोलना मुझे पहले ये बोलना पड़ेगा कि मैं एनर्जिक डिस्ट्रीब्यूटर के रूप में ये आंसर नहीं दे रहा हूँ, मैं डॉक्टर स्नेह देसाई, मेरी जो आइडेंटिटी उससे आंसर दूंगा, तो you know company को कोई दिक्कत नहीं होगा।
मतलब as as a person, as a like health conscious person, as a health या तो
Yes, as an yes या एज एन इंडिविजुअल मैं अपना एक्सपीरियंस पर्सनली ज़रूर मैं शेयर कर सकता हूँ, क्योंकि जब मेरा यहाँ कोई गोल ही नहीं है बेचने का, because हम सभी you know family हैं।
yes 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 yes
तो यह सच है कि जब नवंबर 2019 में मेरे घर पे मशीन लगी तो मुझे इसके साइंस को, प्रोडक्ट के साइंस को समझकर मालूम था कि ये रिजल्ट दे सकता है, बट सीधी बात है कि नॉलेज या समझ होना और उसका एक्सपीरियंस करना दोनों में बहुत फ़र्क होता है। अब मैं एक ऐसा इंसान था कि पिछले 10 साल से मेरी ज़िंदगी में रेगुलर एक्सरसाइज यानी कि हार्ड कोर जिमिंग, उसके साथ साथ हार्ड कोर डाइट फॉलो करना। मेरे डाइट के लिए मेरे फैमिली मेम्बर्स ये कहते हैं कि मेरी टंग जो है, मेरी ज़बान जो है वो लेमिनेटेड है, मतलब कि मुझे कोई चीज़ का टेस्ट नहीं आता, ऐसा उनका कहना है, क्योंकि मैं उतना डिसिप्लिन के साथ डाइट फॉलो कर पाता हूँ। और मैं ग्यारह साल की उम्र पे योग सीखा था, चौदह साल की उम्र पर तो योगाचार्य बनकर के लोगों को योग सिखाना मैंने शुरू कर दिया था। तो हेल्थ के साथ बहुत बरसों से मैं कनेक्टेड हूँ। मैं एक टेनिस प्लेयर था, स्टेट चैंपियन बन के नेशनल्स तक पहुंचा था, तो स्पोर्ट्स में भी था, तो मुझे डाइट का इंपॉर्टेंस तभी भी पता था, और मैं हेल्थ कोच के रूप में हेल्थ के सेशंस भी लेता हूँ। तो अब ये सारी चीज़ों का जो निचोड़ कि हेल्थ का अवेयरनेस और मेरे अंदर का हेल्थ जो या फिटनेस का लेवल था बहुत अच्छा था ओवरऑल, हर तरीके से आई वाज ब्लेस्ड। बट मुझे ये था कि ये मशीन मैं इसलिए लगवाऊं कि मेरे पेरेंट्स को बेनिफिट मिले, मेरा लॉजिक मेरे बेनिफिट का नहीं था। अब पेरेंट्स को तो बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट मिले, लेकिन मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस, मेरा बॉडी फैट एवरेज सत्रह पर रहता था एवरेज, डाइट और एक्सरसाइजेस के साथ, और जिसको रिड्यूस करवाने के लिए मुझे हमेशा बहुत ज़्यादा कार्डियो ऐड करना पड़ता था और बहुत ही ज़्यादा क्लीन डाइट, कार्ब्स को कट कर देना पड़ता था, तो ही जाकर मैं पंद्रह तक लेकर जा पाता था, लेकिन उससे नीचे तो पॉसिबल नहीं हो रहा था। जब से मैंने Kangen शुरू किया तब से दो महीने तक मैंने, जिस आदमी ने दो महीने में कभी बाहर ना खाना खाया हो, उस आदमी ने हफ्ते में चार चार बार बाहर खाना खाया, और दो महीने में जब मैंने एक भी दिन छुट्टी नहीं ली है कभी अपने जिम में, दो महीने के दौरान मैं सिर्फ एक हफ्ता जिम गया और सात हफ्ते छुट्टी थी, और उस दौरान Kangen पानी पिया। और मेरा मशीन जो बायोमेट्रिक मशीन रहता है जो मेरे वहाँ है, जो ऑलमोस्ट सवा लाख रुपए का मशीन आता है जो आपके बॉडी का फैट और मसल बताता है आपको, वो मशीन ने दो महीने के बाद मुझे जवाब ये दिया कि मेरे मसल डेढ़ परसेंट बढ़े हैं और बॉडी फैट जो सत्रह पर रहता था वो कम होके बारह पर आया है।
And I was amazed. और पता है नागेश्वर सर, मैं एक बात बताऊँ आपको, एनर्जिक ने मुझे बहुत कुछ दिया, उसमें से एक वापस क्या दिया है पता है?
प्लीज। हाँ।
जिंदगी वापस दी है। मैं एक ऐसा पागल इंसान था कि बाहर का कभी खाता नहीं था, मसाला टेस्ट कुछ नहीं। जब से Kangen आया है, हफ्ते में एटलीस्ट दो से तीन बार I enjoy food, anything and everything what I want. Second, you know, अभी वो ज़रूरत नहीं है कि एक्सरसाइज करना ही पड़ेगा, no doubt I do exercise regularly, but होता है ना कि वो एक जिद अब ज़रूरी नहीं है because एक दो दिन छुट्टी भी है, बट स्टिल Kangen मेरे बॉडी में जो एसिड मैं डाल रहा हूँ या मेरे स्ट्रेस की वजह से भी जो एसिड्स क्रिएट कर रहा हूँ, काम की वजह से भी कर रहा हूँ, so that is helping me you know to keep my body alkaline. And जब माइनस ओ आर पी की बात करें तो यारो उसके लिए मुझे आपको और दो घंटे का वक्त देना पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
इसके ऊपर तो हमने एक पूरा सेशन डिजाइन किया है कि माइनस ओ आर पी क्या कर सकता है और कैसे आपको एंटी एजिंग की ओर लेकर जाता है। Okay, so it's a whole science behind it, और जिसके ऊपर मैं बाद में कभी मौका मिले तो डिटेल में बात करना चाहूँगा।
wow,
पर्टिकुलरली एक्चुअली शिवांगी इसके ऊपर बहुत अच्छी बात कर सकते हैं, मेरी वाइफ जो खुद एक हेल्थ कोच है, न्यूट्रिशन कोच है, she is a yoga teacher, Zumba teacher, बहुत सारे उनके पास आयुर्वेद के और मल्टीपल डिग्रीज हैं। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगली बार जब कभी अगर सुपर थर्टी में मौका मिलता है तो शायद इस सब्जेक्ट को हम छेड़ेंगे तब डिटेल में। But yes, at a personal level number of benefits.
definitely, definitely. आपने सर, आपने, आपने छेड़ दिया वैसे बाय the way. मेरे दोस्तों, आप में से कितने लोग चाह रहे हो कि शिवांगी मैम का भी एक सेशन बनता है बॉस सुपर थर्टी में? कितने लोग चाह रहे हो? चैट बॉक्स में जरा शिवांगी मैम टाइप करना आपको, शिवांगी मैम टाइप करना एक बार। अब चूँकि सर ने सामने से मौका दिया तो हमको छोड़ना नहीं चाहिए, ऐसा नो। शिवांगी मैम टाइप कर सकते हैं। और प्रोबेबली अगर ये मैसेज, ये चैट बॉक्स पूरा मैं इसका आ, मेरे लिए लिखो आप लोग, मेरे लिए सबूत रहेगा शिवांगी मैम को भेजने के लिए। मैं बोलूँगा देखो मैम, खाली नागेश्वर का डिमांड नहीं है, इतने सारे लोगों ने डिमांड भेजा है और शुरुआत सर ने की थी, तो क्या है ना वो डबल हो जाएगा तो मेरा काम बहुत आसान हो जाएगा। चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने तो बिल्कुल एकदम काम हमारा बहुत आसान कर दिया। और डेफिनेटली इससे काफी ज्यादा जो है लोगों को काफी कुछ हेल्थ के बारे में एक्चुअली में माइनस ओ आर पी किस तरह से आपके बॉडी में कितना उसका फायदा है, कितना लाभ है, सबसे पावरफुल प्रॉपर्टी है, वो चीज आपको पता चलेगा। सर ने जब पंद्रह परसेंट सत्रह परसेंट फैट की बात कर रहे थे तो सर मैं वीडियो में कुछ लोगों को देख रहा था, बेचारे वो अपने लेफ्ट राइट देख रहे थे, इनका तो पंद्रह सत्रह है, अपना कितना है। और, और <laughs> मतलब आज तो कुछ लोगों की आपने परसेंटेज बोल के सर नींद ही उड़ा दी होगी। अभी भी देखो जैसे मैंने बोला, जिन्होंने नहीं देखा था उन्होंने भी देखना चालू कर दिया, भाई अपना कितना होगा, अपना तो पंद्रह नहीं एक सौ पचास और एक सौ सत्तर के आसपास घूम रहा होगा। लेकिन अच्छा किया सर आपने, वो बढ़ती हुई जो सांस थी ना उसको रोक दिया ये बोल के कि भाई मैंने बाहर खाना चालू कर दिया है, इसका मतलब अगर आप ये पानी कंटिन्यूसली पीते हो तो हो सकता <laughs> पंद्रह हजार भी लिख रहे हैं लोग चैट बॉक्स के अंदर, तो हो सकता है कि मतलब जो है हमको इसका बेनिफिट, हमको इसका फ़ायदा फ्यूचर में एक अच्छे तरीके से हो। आ, पीछे सर आपके मुझे ना एक सिंबल दिख रहा है, फिट भारत। और फिट भारत में I don't know आपने ये जानबूझ के किया या फिर आ, आ, जो है ये नेचुरली हुआ। अगर दोस्तों अगर आपकी नजर फिट भारत वर्ड पे जा रही है तो वहाँ पे ना मेरे को तीन कलर दिख रहा है बहुत तेजी से। एक पहला कलर है ग्रीन कलर का, जिसमें खुश होता हुआ इंसान उछल रहा है। और दूसरा अगर आपको कलर दिख रहा हो तो भारत है जो थोड़ा बीमार है, एसिडिक उसका कलर हो चुका है, उसका एसिडिक थोड़ा कलर हो चुका है। लेकिन लेकिन एक ग्रुप है जिसने उस भारत को, जो न्यूट्रल लोग हैं जो बाजू में उछल रहे हैं, उनको फिट करने का ज़िम्मेदारी ले लिया है। अब I don't know आपकी नजर उस पे गई या नहीं गई, लेकिन पता नहीं आ, मेरी एक घंटे से उसी पे नजर जा रही है कि ये कलर कॉम्बिनेशन कैसे पिक किया सर ने। आप समझना दोस्तों, कर दो यार, तारीफ कर दो अगर अच्छा लगा तो, ऑब्जर्वेशन बढ़िया लगा तो है। चलिए बहुत बढ़िया मेरे दोस्तों, can you see that? और ये कुदरत का कारण है, ये जब आप लोगों के लिए अच्छा करते हो, लोगों के लिए अच्छा सोचना चालू करते हो, तो कुदरत ऑटोमेटिकली आपसे करवा देता है। एक भारत मेरे दोस्तों जो थोड़ा तकलीफ में है, जिसकी बॉडी एसिडिक हो रही है, एसिडिक चीजें मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा कंज्यूम हो रही हैं, वो रेड कलर में है, एसिडिक कलर में है। एक इंसान जो उसको लगता है कि मैं न्यूट्रल हूँ, लेकिन उसको नहीं मालूम हो कि वो कभी भी एसिडिक जा सकता है, उसको एक ग्रुप है जो पूरी तरीके से फिट करने का एक ज़िम्मेदारी लिया है। थोड़ा सा डिटेल में बताएँ ये फिट भारत मिशन क्या है? What is fit Bharat mission?
Fit Bharat mission का हमारा उद्देश्य बस यही है कि हम लोगों को सही अवेयरनेस हेल्थ के बारे में, और मैं साथ ही साथ ये भी कहना चाहूँगा कि Kangen जो है वो फिट भारत का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा है। अब मैंने एक चीज़ देखी है कि इंसान जब कोई चीज़ पैसों से पाता है, कोई भी चीज़ जब वो पैसों से पाता है तो वो सबसे सस्ता होता है।
हम्म।
मैं समझाता हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ। आज अस्पताल में कितने सारे लोग हैं जो डॉक्टर से ये कह रहे कि डॉक्टर साहब दो लाख नहीं तीन लाख ले लीजिए, बचा लीजिए। वो पाँच हज़ार वाला इंजेक्शन कोई बात नहीं पच्चीस हज़ार ले लीजिए, लेकिन कहीं ना कहीं से इंजेक्शन ला दीजिए।
हम्म।
दोस्तों, जब लोगों को कभी मैं बताता था हेल्थ is wealth, लोगों को तब समझ नहीं पड़ता था। आज कोरोना के बाद ये सारी समझ लोगों के अंदर आ चुकी है और हम में से सभी ने कुछ ना कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस अपने ऊपर या अपने परिवार के ऊपर भी कर लिए हैं।
हम्म।
और जब हम फिट भारत मिशन को लेकर आगे चले, लोगों को अवेयरनेस देते हुए हेल्थ का, you know, और जब ये नॉलेज बांट रहे तो उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। डाइट का नॉलेज है, योग प्राणायाम का नॉलेज है, एक्सरसाइज का नॉलेज है, बहुत सारी चीज़ें सिखाते हैं। लेकिन हमें ये भी मालूम है कि कुछ भी कर लो, कुछ ऐसे लोग रहेंगे ही रहेंगे जिनके लिए एक्सरसाइज करना शायद उतना संभव ना हो, शायद एक डाइट को फॉलो कर पाना उतना आसान नहीं होगा, शायद हर दिन वो योग प्राणायाम नहीं कर पाएंगे या कर भी लेंगे तो शायद उतना वक्त नहीं दे पा रहे हैं।
हम्म।
अब ऐसा क्या है जिसको आसानी से बदला जाए और जो तुरंत आपकी हेल्थ को इफेक्ट करे, और वो है पानी। और इसीलिए हमने Kangen को फिट भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा बनाया। जब हम अपने हेल्थ के हर सेमिनार्स में लोगों को अवेयर करते हैं कि भाई कुछ नहीं कर पा रहे तो पानी बदल दो। अब जब पानी बदलने के लिए मैं कह रहा हूं यहां, तो मैं एक चीज और जोड़ दूं।
हम्म।
मेरे फादर ने मुझे ये सिखाया था कि जो चीज़ पैसों से हो जाए वो दुनिया का सबसे आसान काम है। अब यारो एक बात बताओ कि यहाँ पर जब आज लोग हफ्ते दो हफ्ते के क्वारंटीन में अस्पताल में दो चार पाँच लाख रुपया खर्चा कर लेते हैं, तो उसके सामने आज एनर्जी का प्राइस या Kangen मशीन का प्राइस कैसे ज़्यादा हुआ?
हम्म।
और इसीलिए जब मैं लोगों को ये समझ देता था कि भाई जब तू जाएगा ना तो अपने पीछे जमीन जायदाद सबको छोड़कर ही जाने वाला है।
वाह, क्या बात,
हम्म, अब सोचो, मैं यहाँ पर कोई अगेन उन लोगों की हम बात नहीं कर रहे जो सही में फाइनेंशियली बेचारे स्ट्रगल कर रहे हैं, we can understand them, but एक मिडिल क्लास और उसके ऊपर का जो लेवल पर आदमी जो भी जिंदगी जी रहा है, आप अगर एनालाइज करोगे ना, जब भी वो दुनिया छोड़ के जा रहा है ना, आप देख लेना वो हमेशा पूरी जिंदगी मेहनत करता है फ्यूचर में बचाने के लिए, बचाने के लिए, बचाने के लिए, फ्यूचर सिक्योरिटी, फ्यूचर सिक्योरिटी, लेकिन जब भी जाएगा 99.9% केस में अपने पीछे बहुत कुछ छोड़ के जाएगा।
वाह, अद्भुत।
और तब मैं लोगों से कहना चाहूंगा कि जब ऐसा कुछ इन्वेस्ट करने का मौका मिले जो आपकी जिंदगी को लंबी कर सके, यार उसका क्या गिनती कर सकते हो, उसका कीमत कैसे लगा सकते हो? आपको पता है, एक हैरानी वाली बात सबको बताता हूँ। मेरी शादी हुए चार साल हुए और शिवांगी हमेशा सीखना पढ़ना पसंद करते थे, तो छः लाख रुपए के कोर्सेज पिछले चार साल के दौरान उसने अटेंड किए होंगे सिर्फ हेल्थ के ऊपर। सिक्स लाख रुपीस की फीस पे की है। और मेरा क्या उद्देश्य था ये सब करवाने के पीछे, सुनो, उद्देश्य ये था कि अभी तक ठीक है घर में एक शेफ है, खाना पकाता है, लेकिन शादी के बाद अब वो यानी कि मेरे वाइफ वो सुपरवाइज करेंगे कि खाने में क्या बनने वाला है और मेरे पेट में क्या जाने वाला है। अब जब उनको सुपरवाइज करना है कि मेरे पेट में क्या जाने वाला है, तो मैं सिर्फ उनको हेल्थ के क्लासेस और न्यूट्रिशन के क्लासेस और कुकिंग क्लासेस इसीलिए अटेंड करवा रहा था, ना कि वो हेल्थ कोच बने, लेकिन इसीलिए कि अगर वो न्यूट्रिशन का और हेल्थ का नॉलेज पा लेंगे तो बाद में मेरे घर पे जो खाना बनेगा और जो चीज़ें मेरे पेट में जाएगी, अगर वो मेरी जिंदगी को छह दिन भी लंबा कर दे, छह दिन भी मुझे ज्यादा जीने पे सपोर्ट कर दे, तो छह लाख वसूल ले मेरे।
हम्म।
ये मेरी गिनती थी। अब आप ही दुनिया को बताइए, जो हम फिट भारत के द्वारा भी बता रहे हैं कि health is the real wealth.
आज वेल्थ कमाने के लिए आदमी दस घंटे निकालता है, चेक कर लो आप, आठ घंटे वर्किंग आने जाने के साथ दस घंटे निकालता है। हेल्थ कमाने के लिए कितने घंटे? अगर वेल्थ के लिए दस घंटे और आप कहते हैं wealth is real, you know health is real wealth, तो हेल्थ के लिए फिर कितने घंटे? तो जो आदमी वो एक घंटे का वक्त नहीं निकाल पा रहा अपनी हेल्थ के लिए और दस घंटे वेल्थ के लिए निकाल रहा है, तो उसको बोले भाई थोड़ी सी वेल्थ हेल्थ पर इन्वेस्ट कर दे।
वाओ।
बस ये है फिट भारत मिशन।
कुछ लोग मुझे पब्लिकली प्राइवेट में क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि अब फिट भारत मिशन चूंकि एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो है इसका अपना जो ये जो मिशन है ये कहीं ना कहीं फिट भारत देख रहा है कि इनाजिक से पूरा होगा और इसको कई बार आपने डिक्लेयर भी किया है।